हेलो फ्रेंट्स, रोयल क्रेटिव चैनल में आप सभी का स्वागत है फ्रेंट्स, मैं आज आपको लिख रहा हूँ बम होडी बान जो की भॉमा से लगभग 5 क्लिमीटर दूर ये बान्ध है जैसे कि फ्रेंट्स आप सामने देख रहे हैं यहां का नजारा मैं आपको दिखा रहा हूँ बहुत ही हरा भरा नजारा आप सभी को यहां देखने को मिल रहा है साथ ही पानी और आसपास जंगल आप सभी को यहां देखने को मिल रहा है तो बने रही है वीडियो में फ्रेंट्स मेरे साथ मैं आपको आगे भी नजारे दिखाऊंगा बहुत ही अच्छे नजारा आप सभी को यहाँ पर देखने को मिलेंगे जैसे कि फ्रेंट्स आप सामने देख रहे हैं बहुत ही अरे भरे जंगल आप सभी को यहाँ देख रहे हैं साथ ही आपको सामने का नजारा दिखा रहा हूँ यहाँ बहुत ही हरे भरे गने जंगल और पेड़ पोधे लगे हुए हैं साथ ही हरी घास यहाँ पर है और यहाँ का नजारा बहुत ही सुन्दर नजारा आप सभी को यहाँ देखने को मिल रहा है और हरी भरी हरी आली भी यहाँ पर है जैसे कि आप सामने देख सकते हैं मैं कैमरेमेन से गुजारिस करूँगा कि वो यहां का नजारा दिखाए कि यहां का नजारा कितना अच्छा और सुन्दर द्रश्च यहां देख रहा है स्क्रिख इंगो यहां दिए कि वो यहां कि वो यार आ में आना हे व Our Black जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पानी की कितनी सुन्दर लहरे आप सबी को यहाँ देखने को मिल रही है साथ ही सामने आप मंदिर देख सकते हैं वहाँ भगवान स्यूजी का मंदिर है फ्रेंट्स ले चलता हूँ मैं आपको आएंगे देख सकते हैं पांगे का द्रश्च दिखाने जो की बहुत ही अच्छ द्रश्च आप सभी को यहाँ देखने को मिलेंगे तो बने रही है वीडियो में लाट तक मेरे साथ जैसा कि आप सामने देख रहे हैं ये मंदिर ये भगवान भोले नात का मंदिर है जो की ये बांध के पास बना हुआ है और साथ ही यहाँ हनुमान जी की मूर्ती भी इस्थापित है जैसा कि आप सामने देख रहे हैं भगवान हनुमान जी की मूर्ती यहाँ पर इस्थापित है तो फ्रेंड्स ले चलता हूँ आपको आंगे का व्यूटिफुल नजारा देखाने जो कि बहुत ही सुन्दर है जैसे कि फ्रेंड्स आप सामने के यह नजारा देख रहे हैं बहुत ही सुन्दर नजारा आप सभी यहाँ देख रहे होंगे कि बहुत है जैसा कि फ्रेंट्स मैंने आपको पहले दिखाया था जर्ना आप सामने देख सकते हैं जो पार जैसा देख रहा है आपको ये वही जर्ना है जो मैंने आपको पहले दिखाया था ये जरना का पानी आँगे जाकर एक बहुत ही अच्छा द्रश बनाती है जो आप सभी को मैं देखाओंगे फ्रेंड्स मैं आपको आँगे जरना देखाने वाला है जिसका आप सभी को सब्रह से इंतरजार था तो मैं ले आया हूँ आपको ये जहरना देखाने जो की बहुत ही सुन्दर द्रश्य आप सामें देख रहे होंगे साथ ही आपको ये द्रश्य पसंद आया होगा तो फ्रेंड्स आप यहां आकर मज़ा लीजिए यह जहरने का जो कि बहुत ही सांदार द्रश्य आप सभी को यहां देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स आप भी यहां आकर देखिए यह जहरना बहुत ही सुन्दर जहरना आप सभी को यहां देखने को मिलेगी साथ ही फोटो सूट के लिए ये जगह तो फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो को आपको हमारी वीडियो को लाइक करें कोमेंट्स करें हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें